जय श्रीमन नारायण दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज आप इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे घर पर तुलसी विवाह करने की संपूर्ण सरल विधि, ताकि आप आसानी से घर पर ही बिना किसी परेशानी के कर पाएंगे तुलसी जी का विवाह। तुलसी विवाह के अधिकतर जगहों पर कार्तिक शुक्ल एकादशी और कुछ जगहों पर कार्तिक शुक्ल द्वादशी के दिन होगा, यानी कि 23 नवंबर या 24 नवंबर को ये विवाह होगा। माता तुलसी का जो विवाह है वो शालिग्राम के साथ तब होगा जब देव उठ जाएंगे, क्योंकि देव उठने के बाद ही सारे मांगलिक कार्यक्रम शुरू हो जाते हैं और ये जो मांगलिक कार्यक्रम है वो तुलसी जी का शालिग्राम के विवाह के बाद ही सारे शुरू होते हैं। तो चलिए जान लेते हैं कि किस तरीके से तुलसी विवाह किया जाएगा, क्या है संपूर्ण विधि, ताकि कोई भी गलती ना हो पाए। तो चलिए, ये विधि इस प्रकार है, जिन्हें कन्यादान करना होता है वो ये व्रत रखते हैं और शालिग्राम की ओर से पुरुष वर्ग एकत्रित होते हैं। शाम के समय सारा परिवार इसी तरह तैयार हो जाता है जैसे कि विवाह समारोह के लिए तैयार होते हैं, अर्थात वर पक्ष और वधू पक्ष वाले अलग-अलग होकर एक ही जगह विवाह विधि संपन्न करते हैं। कई घरों में गोधूली वेला पर विवाह होता है और यदि उस दिन अभिजीत मुहूर्त हो तो उसमें भी विवाह कर सकते हैं, उसको बहुत अच्छा और शुभ माना जाता है। जिन घरों में तुलसी विवाह होता है वो स्नान आदि से निवृत्त होकर के तैयार होते हैं और विवाह एवं पूजन की तैयारी करते हैं। इसके बाद में आंगन में चौक सजाते हैं और चौकी स्थापित करते हैं। आंगन अगर आपके घर में नहीं है, क्योंकि आजकल फ्लैट का चलन है, तो मंदिर या फिर छत पर भी तुलसी विवाह आप कर सकते हैं। अगर छत भी आपको लगता है कि नहीं है तो आप बालकनी में भी ये विवाह का आयोजन कर सकते हैं। तुलसी का पौधा एक पटिए पर आंगन, छत या पूजा घर में बिल्कुल बीच में आपको रखना है और तुलसी के गमले के ऊपर गन्ने का मंडप आपको सजाना है। इसके बाद साथ ही अष्टदल कमल बनाकर चौकी पर शालिग्राम को स्थापित करके उनका श्रृंगार करते हैं। अष्टदल कमल के ऊपर कलश स्थापित करने के बाद में कलश में जल भरें, कलश पर सतिया बनाएं, कलश पर आम के पत्ते व्रता अनुसार रखें और नारियल लपेट करके आम के पत्तों के ऊपर रख दें। अगर आपको आम के पत्ते किसी कारणवश ना मिले तो आप अशोक के पत्तों का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तुलसी देवी पर समस्त सुहाग सामग्री के साथ में लाल चुनरी चढ़ाएं, गमले में शालिग्राम जी रखें। अब लाल या फिर पीला वस्त्र पहन करके तुलसी के गमले को गेरू से सजाएं। इसके बाद में शालिग्राम की चौकी के दाएं ओर रख दें। गमले और चौकी के आसपास रंगोली या फिर मांडना बनाएं और घी का दीपक जलाएं। इसके बाद गंगा जल में फूल डुबाकर ओम तुलसाई नमः मंत्र का जाप करते हुए माता तुलसी और शालिग्राम पर गंगा जल का छिड़काव करें। अब माता तुलसी को रोली और शालिग्राम को चंदन का तिलक लगाएं। अब तुलसी और शालिग्राम के आसपास गन्ने से मंडप बनाएं। मंडप पर उस पर लाल चुनरी उड़ा दें। अब तुलसी माता को सुहाग का प्रतीक साड़ी से लपेट दें और उनका यानी कि वधू की तरह जो है वो श्रृंगार करें। शालिग्राम जी पर चावल नहीं चढ़ते हैं, उन पर तिल चढ़ाई जाती है और तुलसी और शालिग्राम जी पर दूध में भीगी हुई हल्दी लगाएं। शालिग्राम जी को पंचामृत से स्नान कराने के बाद में उन्हें पीले वस्त्र पहनाएं। अब तुलसी माता शालिग्राम और मंडप को दूध में भिगो करके हल्दी का लेप करें। अब पूजन की सभी सामग्री जो है वो अर्पित करें, जैसे कि फूल, फल इत्यादि। अब कोई पुरुष शालिग्राम को चौकी सहित गोद में उठा करके तुलसी की सात बार परिक्रमा कराए। इसके बाद तुलसी और शालिग्राम को खीर और पूड़ी का भोग लगाएं। विवाह के दौरान मंगल गीत गाएं। तुलसी जी का विवाह विशेष मंत्र उच्चारण के साथ करना चाहिए। इसके बाद दोनों की आरती करें और इस विवाह संपन्न होने की घोषणा करने के बाद में प्रसाद बांटें। प्रसाद बांटने के बाद सभी सदस्य एकत्रित होकर के भोजन करें। तुलसी जी का विवाह विशेष मंत्र उच्चारण के साथ में करना चाहिए। मंत्र आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, आप इन मंत्रों को नोट कर लें और इन्हीं मंत्रों से आप तुलसी जी का विवाह करवाएं। कपूर से आरती करें और ये वाले जो मंत्र आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहे हैं उनको आप बोलें। साथ ही आपको ये भी बोलना है कि नमो नमो तुलसा महारानी, नमो नमो हरि की पटरानी। तुलसी और शालिग्राम को खीर और पूड़ी का भोग लगाएं। ग्यारह बार तुलसी जी की परिक्रमा करें। प्रसाद को मुख्य आहार के साथ में ग्रहण करें और प्रसाद का वितरण सभी में ज़रूर से करें। प्रसाद बांटने के बाद में सभी सदस्य एकत्रित होकर के भोजन करते हैं। इसी तरीके से तुलसी जी और शालिग्राम जी का जो विवाह है वो संपन्न कराया जा सकता है। आप भी इसी विधि के अनुसार उनका विवाह बहुत अच्छे से संपन्न घर पर ही करा सकते हैं। ये जानकारी यहीं तक की उम्मीद है दी गई जानकारी आपके काम आएगी और आप इसका लाभ उठाएंगे। जो लोग वीडियो देख रहे हैं वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन बेल को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि यहाँ पर इस तरीके की महत्वपूर्ण जानकारियाँ मिलती रहती हैं। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। जय श्रीमन नारायण दोस्तों, जय श्री कृष्णा।